Hi guys, B S C nursing का number one channel study medium में आप सभी का स्वागत है। अगर बीएससी नर्सिंग का आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी को क्लासेज एक साथ देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ पे आपको कोर्स भी मिल जाएगी जो सबसे सस्ती होगी। वहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिलेगा। अगर ये पीडीएफ आप पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
फर्स्ट क्वेश्चन है, बीमारी के दौरान मरीज से संबंधित सभी संक्रमित वस्तुओं को तुरंत डिसइंफेक्ट करने को क्या कहते हैं? इसका ऑप्शन है sterilisation, concurrent disinfections, terminal disinfection, autoclave. बीमारी के दौरान मरीज से संबंधित सभी संक्रमित वस्तुओं को तुरंत डिसइंफेक्ट करने को कॉन्करेंट डिसइंफेक्शन कहा जाता है। Option B is the right answer. Second question है, मरीज को बिस्तर स्नान कराते समय नर्स को किस क्रम में नहलाना चाहिए? इसके ऑप्शंस यहाँ दिए गए हैं। इसका सही क्रम होगा चेहरा, गर्दन, भुजाएं, हाथ, सीना, उदर, पीठ, पेरिनियम आदि। Correct answer option C. Next question है, क्रॉस संक्रमण को रोकने के लिए अस्पताल में ली जाने वाली तकनीक है नर्सिंग देखभाल, बैरियर नर्सिंग, वास्तविक नर्सिंग या रोकथाम नर्सिंग। क्रॉस संक्रमण को रोकने के लिए अस्पताल में ली जाने वाली तकनीक बैरियर नर्सिंग है। Option B is the right answer. Question number four, fumigation की प्रक्रिया है गर्भ निरोधन की, डिसइंफेक्शन की, नर्सिंग देखभाल की या क्रॉस संक्रमण की। फ्यूमिगेशन की प्रक्रिया है डिसइंफेक्शन की। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा एंटीसेप्टिक घोल मुंह में धोने के लिए काम में लाया जाता है? स्प्रिट, बीटाडीन, हाइड्रोजन पेरोक्साइड या अल्कोहल। हाइड्रोजन पेरोक्साइड एंटीसेप्टिक घोल मुंह में धोने के काम में लाया जाता है। Option C is the right answer. Next question है, यूशोल मिश्रण है स्प्रिट एवं बीटाडीन का, बीटाडीन एवं एच टू ओ टू का, बोरिक अम्ल एवं ब्लीचिंग पाउडर का, बोरिक अम्ल एवं एच टू ओ टू का। बोरिक अम्ल एवं ब्लीचिंग पाउडर का मिश्रण है Eusol. Right answer option C. Next question है हमारा, थर्मामीटर को संक्रमण रहित करने के लिए डेटॉल के वन रेशियो फोर्टी सांद्रता वाले घोल में कितने समय के लिए रखना चाहिए? दो मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट या आठ minute. Sir correct answer option C होगा कि थर्मामीटर को संक्रमण रहित करने के लिए डेटॉल के वन रेशियो फोर्टी सांद्रता वाले घोल में फाइव मिनट रखना चाहिए। Option C is the right answer.
Question number eight, operation कक्ष में रोगी को ले जाने से पूर्व किया जाना चाहिए सहमति पत्र प्राप्त करना, रोगी के शरीर से कीमती सामान हटाकर परिजनों को सुपुर्द करना, रोगी के नेल पॉलिश एवं लिपस्टिक हटाना, उपयुक्त सभी। तो ऑपरेशन कक्ष में रोगी को ले जाने से पूर्व सहमति पत्र प्राप्त करना, रोगी के शरीर से कीमती सामान हटाकर परिजनों को सुपुर्द कर देना चाहिए और रोगी के नेल पॉलिश एवं लिपस्टिक हटा देना चाहिए। So correct answer option number D, उपयुक्त सभी। Question number nine, endoscopic catheter को किसके द्वारा विसंक्रमित किया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं autoclave, hot air oven, two percent glutaraldehyde या उबालना। तो एंडोस्कोपिक कैथेटर को टू परसेंट ग्लूटेरोएल्डिहाइड द्वारा विसंक्रमित किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, थर्मामीटर को डिसइंफेक्टेड करने के लिए डेटॉल के वन रेशियो फोर्टी सांद्रता वाले घोल में इसे कितनी देर रखना चाहिए? टू मिनट, थ्री मिनट या फाइव मिनट या टेन मिनट। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। थर्मामीटर को डिसइंफेक्टेंट करने के लिए डेटॉल के वन रेशियो फोर्टी सांद्रता वाले घोल में फाइव मिनट रखना चाहिए। Option C is the right answer. Next question है, रोगी के कंबल को कैसे संक्रमण रहित किया जाता है? ब्लीच से धोकर, साबुन से धोकर, धूप में रखकर, नैप्थलीन की गोलियों को डालकर। तो रोगी के कंबल को धूप में रखकर संक्रमण रहित किया जाता है। Option C is the right answer. Next question है, पोटेशियम परमैंगनेट की कितनी सांद्रता वाला घोल मुंह की सफाई के लिए प्रयोग में लिया जाना चाहिए? One ratio ten thousand, one ratio five thousand, one ratio one या one ratio one thousand. Potassium permanganate के वन रेशियो टेन थाउजेंड सांद्रता वाला घोल मुंह की सफाई के प्रयोग में लाना चाहिए। Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, एच टू ओ टू की कितनी सांद्रता वाला घोल मुंह साफ करने के लिए प्रयोग किया जाता है? One ratio one, one ratio eight, one ratio five thousand, one ratio hundred. तो एच टू ओ टू की वन रेशियो एट सांद्रता वाला घोल मुंह साफ करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से घोल द्वारा थर्मामीटर साफ किया जाता है? अल्कोहल, नल का पानी, उबलता हुआ पानी या ओ आर एस। तो अल्कोहल के घोल द्वारा थर्मामीटर को साफ किया जाता है। Option A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए निम्न में से किस अंग द्वारा सर्वाधिक मात्रा में पानी की कमी होती है? किडनी, त्वचा, फेफड़े या मलाशय। तो किडनी द्वारा सर्वाधिक मात्रा में पानी की कमी होती है। Option A is the right answer. Next question है, पायोरिया का अर्थ होता है गहरे रंग का रुधिर मिश्रित मूत्र, मूत्र के साथ मवाद आना, दर्द युक्त मूत्र या मूत्र के साथ शुगर आना। तो पायोरिया का अर्थ होता है मूत्र के साथ मवाद का आना। Option B is the right answer. Next question है, डिसयूरिया का आशय है बार बार मूत्र त्याग करना, मूत्र त्याग के दौरान पीड़ा होना, मूत्र का अत्यधिक कम मात्रा में उत्सर्जन या श्वास लेने में कठिनाई। तो डिसयूरिया का अर्थ होता है मूत्र त्याग के दौरान पीड़ा होना। Correct answer option B. Next question है, यदि एक सामान्य वयस्क का एक दिन का मूत्र उत्सर्जन दो हज़ार एम एल से अधिक हो तो वह स्थिति कहलाती है एन्यूरिया, पॉलीयूरिया, ओलिगोरिया या पाइयूरिया। तो यदि एक सामान्य वयस्क का एक दिन का मूत्र का उत्सर्जन दो हज़ार एम एल से अधिक हो तो वह स्थिति पॉलीयूरिया कहलाती है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूत्राशय प्रक्षालन का दुष्प्रभाव नहीं है? संक्रमण, ऊतकों का चोटग्रस्त होना, मूत्रमार्ग में जलन या निर्जलीकरण। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा कि निर्जलीकरण मूत्राशय प्रक्षालन का दुष्प्रभाव नहीं है। Option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, मूत्र का त्याग करते समय पीड़ा होना कहलाता है डिसयूरिया, एन्यूरिया, ग्लाइकोसूरिया या ओलिगुरिया। तो मूत्र का त्याग करते समय पीड़ा होना डिसयूरिया कहलाता है। Option A is the right answer.
Video अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और तैयारी को अच्छे से करना है तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, वहां पे आपको पेड कोर्स मिल जाएगा बहुत ही सस्ते में। और अगर पीडीएफ डाउनलोड करना है तो वो भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार दस हज़ार क्वेश्चन के साथ। अगर ये पीडीएफ आप पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पर संपर्क करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।